कोलवा पुलिस के हत्थे चढ़ा चोर गिरोह, ट्रक ड्राइवर को चाय नाश्ते में नशीला पदार्थ खिलाकर नकदी, मोबाइल व diesel चुराकर फरार हो जाते थे। दौसा जिले के कोलवा थाना पुलिस ने हाईवे पर ट्रक चालक को झांसे में लेकर चाय नाश्ते में नशीले पदार्थ खिलाकर diesel व रुपए चोरी करने के दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपी एक संगठित गिरोह के रूप में वारदातों को अंजाम देते थे। थाना इंचार्ज जनमेजा राम ने बताया कि 28 जनवरी को असलम खान निवासी देवली नूंह हरियाणा ने रिपोर्ट दर्ज कराई कि वह नासिक से गाड़ी में बैग लोड करके गाजियाबाद के लिए चला। रास्ते में 26 जनवरी को भीलवाड़ा शाहपुरा रोड पर दो युवकों ने गाड़ी को रुकवाया और लिफ्ट लेकर बैठ गए, जिन्होंने थोड़ी दूर चलकर ढाबे पर चाय नाश्ते में नशीला पदार्थ पिला दिया, जिससे वह बेहोश हो गया। बाद में रेस्ट एरिया धंधावड़ की पार्किंग में बेहोशी की हालात में मिला था ड्राइवर। उसे अपना सामान देखा तो मोबाइल, दस हजार कैश व ट्रक से पचास साठ लीटर diesel चोरी हुआ मिला। इसकी रिपोर्ट पर कोलवा पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के रेस्ट एरिया से सीसीटीवी फुटेज आदि की जांच करते हुए पुलिस ने मामले में अमजद मेव निवासी कोठोल पहाड़ी तथा अमजद मेव निवासी कोठली पहाड़ी भरतपुर को बेपर्दा गिरफ्तार किया है।